नमस्कार दोस्तों, Mamta ki rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ Apple halwa. तो आजकल नवरात्रे चल रहे हैं और इसमें आप तरह तरह की व्रत की रेसिपी ट्राई करिए और ये Apple halwa तो ज़रूर ट्राई करिए, आपको बहुत पसंद आएगा और सेहत के लिए भी बहुत अच्छा है। तो यहाँ पे मैं एक सेब ले ली हूँ और इसे इस तरीके से कट कर लेते हैं। यहाँ पे मैं एक ही seb ka halva बना रही हूँ, आप चाहें तो और भी ले सकते हैं, आपकी जैसी ज़रूरत हो, जितने लोगों को बनाना हो उस हिसाब से आप सेब की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे इस तरीके से कट करके मैं बीज को निकाल रही हूँ। बीज को बिल्कुल आपको निकाल लेना है और मैं इसके छिलके को नहीं छिल रही हूँ क्योंकि छिलके में बहुत सारे विटामिन्स होते हैं, इसलिए छिलकों को छिलना ज़रूरी नहीं है। तो यहाँ देखिए इस तरीके से कट कर लेंगे और सेब को कट करने से पहले आप सेब को बहुत अच्छे से वॉश कर लें। तो इस तरीके से कट कर लेते हैं। seb ka halva खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है और सेहत के लिए भी बहुत अच्छा होता है। व्रत में आप एक बार ये हलवा बना के खा लें तो पूरे दिन भूख नहीं लगेगी। अब सेब को मैंने कट कर लिया है तो एक मिक्सर जार लेंगे और इसमें डाल देंगे सेब को। तो देखिए इस तरीके से डाल देते हैं और डालने के बाद मैं डालूंगी थोड़ा सा दूध। मैंने यहाँ पे फुल क्रीम मिल्क लिया है और लगभग टू टेबल स्पून डाला है। आप इसके जगह पे पानी डाल सकते हैं और बहुत ज़्यादा दूध या पानी आपको यहाँ पे नहीं डालना है, नहीं तो अब जब हलवे को भूनेंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। तो यहाँ पे देखिए बहुत बारीक मैंने पीसा है, एकदम महीन कर लिया है इसे। तो अब इसे रखते हैं एक साइड में और चलते हैं आगे के प्रोसेस में। यहाँ पे फ्राइंग पैन रख दिया है और मैं टू टी स्पून Desi ghee डाली हूँ फ्राइंग पैन में। और जैसे ही घी हल्का सा गर्म हुआ है तो मैंने डाल दिए हैं काजू और यहाँ पे किशमिश। ड्राई फ्रूट्स आपकी अपनी पसंद है, आपके घर में जो भी ड्राई फ्रूट्स हो उसे डाल सकते हैं। इसे डालने के बाद बस थोड़ा सा ही भुना है मैंने और ये जो सेब का पेस्ट बना के रखा था इसे डाल दिया है। इसे डाल के हमें बहुत अच्छे से भुनना है। गैस की फ्लेम को मीडियम रखें, जल्दीबाजी बिल्कुल ना करें और इस तरीके से बराबर चलाते हुए भून लें, क्योंकि जो सेब है उसमें भी पानी है और जो हमने दूध डाला है इन सारी चीज़ों को अच्छे से सुखा लेना है। तो यहाँ पे देखिए अब थोड़ा सा सूख चुका है तो मैं इसमें डाल रही हूँ टू टी स्पून चीनी। चीनी यहाँ पे मैं बहुत कम डाल रही हूँ। आप अगर मीठा ज़्यादा पसंद करते हैं तो यहाँ पे थोड़ा सा हलवा निकाल के चेक कर सकते हैं, क्योंकि सेब भी मीठा होता है इसलिए मैंने ज़्यादा चीनी का यूज़ नहीं किया है। तो आपको Sugar को एक बार चेक करना पड़ेगा, अगर आपको मीठा कम लग रहा हो तो थोड़ा और डाल लें या फिर सेब खट्टा हो तो थोड़ा सा और मीठा डालें। और यहाँ पे देखिए मैं थोड़ा सा फूड कलर डाल रही हूँ, तो मैं यहाँ पे ऑरेंज फूड कलर डाल रही हूँ। फूड कलर डालने से हलवे के स्वाद में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, हलवा वैसे ही स्वादिष्ट लगता है, बस थोड़ा देखने में हलवा अच्छा लगने लगता है। कई लोग व्रत में फूड कलर नहीं खाते तो आप बिल्कुल इसे स्किप कर सकते हैं। फूड कलर डालने के बाद भी हमें बहुत अच्छे से भूनना है। आप हलवे को इतने अच्छे से भुने कि जो हमने शुरू में घी डाला था वो हलवे से बिल्कुल अलग होने लगे। तो यहाँ पे देखिए इस हलवे को बनाने में मुझे लगभग पंद्रह मिनट लगा है और मैं इसे बहुत अच्छे से भून रही हूँ। आप देख पा रहे होंगे, जितना ही अच्छे से आप इस हलवे को भूनेंगे स्वाद उतना ही अच्छा आएगा। अब हम डालेंगे थोड़ा सा इलायची। तो दो इलायची को मैंने हाथों से इस तरह से क्रश करके डाल दिया है। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, तो इलायची बिल्कुल स्किप ना करें, ज़रूर डालें। और गैस की फ्लेम बंद कर दी है। हलवा हमारा बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार है। तो अब इसे कर लेते हैं फटाफट सर्व। और मेरे हलवे की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें। Bye bye.